कोरोना वायरस का कहर पूरे देश में फैलता जा रहा है। बॉलीवुड कलाकारों का घर भी इस महामारी से अछूता नहीं रहा है। हाल ही में बॉलीवुड के प्रोड्यूसर करण जौहर के घर में भी दो लोग कोरोना का शिकार हो गए हैं। इस बात की जानकारी करण जौहर ने ट्वीट करके दी है। करण जौहर ने ट्वीट करते हुए बताया कि उनके घर में काम करने वाले दो लोगों को कोरोना हो गया है, जिसके बाद उन्हें उनकी बिल्डिंग के ही एक हिस्से में क्वारंटाइन में रखा गया है। करण ने पॉजिटिव हुए दोनों स्टाफ को बेहतर इलाज मुहैया कराने की बात करते हुए कहा कि संक्रमित हुए दोनों स्टाफ को बेहतर उपचार मुहैया करवाया जाएगा। ये मुश्किल वक्त है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि घरों में रहकर और सुरक्षा उपायों को अपनाकर हम संक्रमण को हरा देंगे। सभी घर में रहें और सुरक्षित रहें। करण ने आगे लिखा कि परिवार में बाकी लोग और स्टाफ सुरक्षित है, उनमें संक्रमण का लक्षण नजर नहीं आया। हम सभी लोगों का सुबह में टेस्ट किया गया, जिसकी रिपोर्ट नेगेटिव आई है, लेकिन एहतियात के तौर पर हम चौदह दिनों तक आइसोलेशन में रहेंगे। हम दूसरों की सुरक्षा के लिए प्रतिबद्ध हैं और इन हालात में सरकार द्वारा बताए गए सभी एहतियाती कदम उठाएंगे। आपको बता दें कि 25 मई को करण का जन्मदिन भी होता है। इस बार वो 48 साल के हो गए हैं। कोरोना वायरस के चलते करण ने पार्टी तो नहीं की, लेकिन उन्होंने अपना बर्थडे अपने बेटे यश, बेटी रूही और मां हीरू जौहर के साथ केक काटकर सेलिब्रेट किया।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.